नारायण नारायण दोस्तों, हमारी ज़िंदगी कब 360 डिग्रीज घूम जाए हम नहीं जानते फ्रेंड्स। लाइफ में कभी कभी हमारे सामने एक ऐसी सिचुएशन आकर खड़ी हो जाती है, हमने कभी ज़िंदगी में नहीं सोचा होता है कि वैसा हमारे साथ कुछ हो जाएगा। मैं आपको इसी से संबंधित एक घटना सुना रही हूँ। एक बार की बात, एक लड़का था, प्रकाश नाम था उस लड़के का, उसकी शादी हुई। उसकी पत्नी का नाम था रोशनी। दोनों के नाम तो बहुत ही अच्छे थे, प्रकाश और रोशनी। इससे ज़्यादा मतलब मिलते जुलते नाम और क्या होंगे, बट वो नाम की ही रोशनी थी, सचमुच में नहीं रोशनी थी वो। जिस दिन से वो शादी होकर आई थी, वो पीछे पड़ी रहती थी अपने पति के कि तुम ससुर जी को वृद्धाश्रम भेज दो। सास तो थी नहीं, सिर्फ ससुर थे। वो ससुर को भी नहीं संभाल के रख पाती थी। वो सोचती थी कि ये ससुर भी निकले घर से बाहर, तो वो पीछे पड़ी रहती थी, वृद्धाश्रम भेज दो, भेज दो, भेज दो। तो एक दिन ससुर ने ही अपने बेटे से कहा, बेटा मुझको तुम वृद्धाश्रम भेज ही दो, रोज़ रोज़ घर में इतना क्लेश मच रहा है, क्या फ़ायदा। तो वो बेटा अपने पिताजी को लेकर गया वृद्धाश्रम और वहाँ वो जाकर सब कुछ उनका इंतज़ाम उसने कर दिया और वहाँ जो मैनेजर थे उनसे रिक्वेस्ट करी कि आप मेरे पिताजी का पूरा ध्यान रखिएगा, इनको किसी चीज़ की कोई कमी ना हो, मजबूरी में है मैं इनको यहाँ पर छोड़ के जा रहा हूँ। तो मैनेजर ने कहा नहीं नहीं आप चिंता मत करिए, मैं इनका ध्यान रखूँगा। और ये कहकर उनको वहाँ छोड़ के उनका सामान छोड़ दिया उसने और वो घर वापस आने लगा। जब घर वापस आने लगा तो रास्ते में थोड़ी ही दूर गया था तो उसकी पत्नी का फ़ोन आ गया और पत्नी ने कहा कि तुम अपने पिताजी को बोल देना कि वो जब तक हम उनको लेने ना आए वो यहाँ पर ना आए। तो बेटे को बहुत बुरी लगी ये बात, अब क्या करे। उसने सोचा चलो मैं जाके फिर से और पिताजी को बोलकर आ जाता हूँ, इस बहाने में उनको दोबारा से देख लूँगा। अब फ्रेंड्स वो गया, उस वृद्धाश्रम के साथ में ही अनाथ आश्रम था और वो मैनेजर जो थे वो वृद्धाश्रम और अनाथ आश्रम उन दोनों के मैनेजर थे। तो जब वो लड़का <laughs> गया, पहुंचा वो, तो वो जो मैनेजर का रूम था वो उसमें एंटर ही करने वाला था कि उसको बड़ी ज़ोर ज़ोर से ठहाकों की आवाज़ें सुनने लगी। बड़ा हैरान, बोले ये तो पिताजी की आवाज़ है, जो हंसने की आवाज़ है। तो उसने धीरे से झांक के अंदर देखा तो देखा कि मैनेजर साहब और उसके पिताजी दोनों बैठे हुए हैं और बहुत हंसी मजाक कर रहे हैं, बातचीत चल रही है और वो उनको चाय वाय पिला के बिस्किट खिला रहे हैं। उस लड़का, वो लड़का उसने नॉक किया और अंदर गया।
और उसने मैनेजर साहब से पूछा, आप मेरे पापा को जानते हैं? तो मैनेजर साहब ने कहा हम्म मैं तुम्हारे पापा को पच्चीस साल पहले से जानता हूँ। तो बेटे ने कहा, आप इनको कैसे जानते हैं? बोले, दरअसल इस वक्त हम बात जो कर रहे थे, हम पच्चीस साल पहले जिस लड़के को इन्होंने यहीं इसी अनाथ आश्रम से गोद लेकर गए थे, उसी के बारे में बात कर रहे हैं। प्रकाश को काटो तो खून नहीं, गश खाकर गिरने वाला था वो। वो तो उसके पिताजी ने उसको संभाल लिया, इसलिए वो गिरा नहीं। उसको खूब आत्मग्लानि हुई। दोस्तों, आपने एक बात नोटिस करी, जो अपने पिताजी को वृद्धाश्रम छोड़ने आया था, उसी अनाथ आश्रम से उसके पिताजी ने उसको गोद लिया हुआ था। 360 डिग्रीज घूम गया ना, उसको समझ आ गई कि उसने बहुत बड़ी गलती करी है। तो वो चुपचाप अपने पिताजी का सामान लेकर और मैनेजर से रिक्वेस्ट करी, मैं इनको अपने घर लेकर जा रहा हूँ। वापस उनको घर ले गया और घर ले जाकर अपनी पत्नी से कहा कि तुम्हें पिताजी के साथ ठीक से व्यवहार करना है और ये इसी घर में रहेंगे और यदि तुम्हें नहीं पसंद आ रहा है तो you can go. अपने माता पिता का रिस्पेक्ट कीजिए, आदर सम्मान कीजिए। जिस तरीके से उन लोगों ने आपको आपके बचपन से लेकर और बड़े होने तक पाल पोस कर बड़ा किया, एक बार भी शिकन नहीं आई उनके माथे पर, एक बार भी उन्होंने कुछ नहीं कहा। उसी तरीके से फ्रेंड्स, आप भी उनका पूरा ध्यान रखिए। See you soon. Narayan Narayan.